सालम अलेकुम माइडियर स्टूडन्स और फ्रेंस आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिसकेशन है वो है इंडूप्लास्मिक रिटिकूलम तो सबसे पहले मैं आपको इसी इंडूप्लास्मिक रिटिकूलम के मीनिंग के बारे में बताऊंगा के वाट इस दा मीनिंग अफ इस तरह आप देखते हैं माई डिया स्टूडन्स यानि सिल के इंसाइड वे एक नेटवर्क मुझूद है जो के न्यूक्लियर मेंब्रेन से अराइस होकर बिल्कूल इंड हो जाता है किस चीज़ पे सिल मेंब्रेन पे यानि ये सारा साइडूप्लास्म है इसी साइडूप में नेटवर्क ओफ त्रेड लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम एंडूप्लास्म क्रिटिकूलम केते हैं वह मुझूद होता है जो किस चीज़ से एक पॉइंट इसका अटेश होता है एंडूप्लास्म सोरी न्यूक्लियर मेंब्रेन से और दूसरा अटेश होता है वह सेल इनसाइड दा सेल सेल के अंदर या साइडूप्लास्म में दियर और नेटवर्क एक्स्टेंड फ्राम न्यूक्लियर मेंब्रेन ये एक नेटवर्क होता है जो के एक्स्टेंड होता है किस चीज़ से न्यूक्लियर मेंब्रेन से टूर्ड दा सेल मेंब्रेन अगर हम इसके पे नज़र डाले तो मैं देस्टूट नाइटीन 45 में एक सांटेस्ट था नाउन एस देपोर्टर इसी पोर्टर ने 1955 में एंडोप्लास्म क्रिटिकुलम के को डिसकवर किया पर इसके दो टाइपस है सोरी अगर हम इससे पहले कंपोजिशन को स्टडी करना चाहे तो दे आर म प्लास्म क्रिटिकुलम का वो टाइप है यह विल्कुल राइबोस्म है जो इसी इंडोप्लास्म क्रिटिकुलम के साथ अटेच होते हैं जिसके साथ इंडोप्लास्म कृटिकुलम यह वन प्लास्म क्रिटिकुलम का वो टाइप हैं और इसका फार शहे ना वह किस तरह का होते हैं रफाम होता है क्योंकि as the name indicates rough endoplasmic reticulum अगर हम बिल्कुल इसी तरह smooth endoplasmic reticulum को भी देखे तो it is the type of endoplasmic reticulum ये पर वही बाता जाती है कि ये भी endoplasmic reticulum का एक type है in which ribosomes are not attached जिसके साथ ribosomes attached नहीं है यहाँ पे ribosome absent है जबके यहाँ पे ribosome मौजूद है and appear smooth like और इसकी वज़ा से चुनके यहाँ पे ribosome नहीं है इसकी वज़ा से यह smooth होता है जिस तरह नाम से पता चलता है smooth endoplasmic reticulum अगर हम इसके function देके function तो my dear students इसकी वज़ा से बहुत सारे material इसी nucleus nucleoplasm से transmit होते है यानि बहुत सारे food के लिए inside the cell अगर हम देके तो यह transportation का काम करता है यानि help in the transportation of food in the cell यानि cell के अंदर यह transportation of food में help देता है इसकी वज़ा से food transport होता है पिर जो rough endoplasmic reticulum है चुनके इसके साथ ribosome होता है तो यह definitely protein synthesis में help करेगा smooth endoplasmic reticulum यह help in the lipid metabolism यह lipid metabolism क्या help करता है यह metabolize करता है किस चीज़ को लिपिट को बिलकुल अगर हम smooth endoplasmic reticulum को देखे तो liver में मुझूद liver में जब drugs शामिल हो जाते है तो यह smooth endoplasmic reticulum उसी drug को detoxification यानि detoxify करते है यह इसका diagram है यह nucleus का structure है यह nucleus का outer nuclear membrane है यह inner nuclear membrane है इसी membrane से my dear students thread like network arise होता है जिसको हम endoplasmic reticulum कहते है यह जो first part है जिसके साथ ribosomes attach है जो के मैंने black से dart dart किये है इसको my dear students rough endoplasmic reticulum कहते है और पिर इस से my dear students play पिर smooth endoplasmic reticulum arise होते है यहाँ पे ribosome नहीं होते है और यहाँ पे ribosome होते है तो यह इसका एक हिंड है जो के attach होता है किस चीज़ से nucleus से nuclear membrane से और दूसरा attach होता है किस चीज़ से cell membrane से so that's all about smooth endoplasmic reticulum thanks a lot